नमस्कार, मैं हूं akhilesh_krishna_mohan। आज राजनीति में एक बड़ा विचारों का अकाल दिख रहा है। लोग राजनीति में आने से डर रहे हैं। युवा, युवाओं को ये लगता है कि राजनीति एक बहुत बड़ी चीज़ हो गई है। चुनाव में आना उनके लिए एक बड़ी चुनौती बनता जा रहा है। महंगाई मुँह बाए खड़ी है और अपराध से वह इस तरीके से भयभीत हैं कि जो लोग राजनीति में आते हैं उन्हें या तो अपराध में फंसा दिया जाता है या वो खुद अपराध को ही चुन लेते हैं कि राजनीति में आने के लिए उन्हें अपराधी बनना या अपराध के रास्ते से राजनीति में एंट्री करना एक ज़रूरी है। इसलिए क्योंकि माफियाओं से उनका त-, अ, सामना होता है, माफियाओं से उन्हें लड़ना पड़ता है और राजनीति में माफियागिरी भी एक बड़ा रोल अदा कर रही है। तमाम नेता हैं जो माफिया के रास्ते सदन में पहुंचे हैं और आज भी सदन की शोभा बढ़ा रहे हैं। इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ वैचारिक नेता दद्दू प्रसाद जी हैं। हम उनसे कई मुद्दों पर बात करेंगे, युवाओं नेताओं पर बात करेंगे, चुनाव पर बात करेंगे, महंगाई पर, अपराध पर, क्योंकि ये बातें सामने आनी भी चाहिए और लोगों को जानना भी चाहिए कि इसके क्या निराकरण है, क्या उपाय हैं और हम इससे कैसे निजात पा सकते हैं और युवाओं की लोकतंत्र में, सरकार में भागीदारी कैसे बढ़ाई जा सकती है। दद्दू प्रसाद जी नमस्कार।
नमस्कार, जय भीम, जय भारत।
दद्दू प्रसाद दद्दू प्रसाद जी, एक बड़ा सवाल ये है कि आज युवा सबसे ज़्यादा कंफ्यूज है। वह कंफ्यूज इसलिए है कि उसको लगता है कि चुनाव इतना महंगा हो गया है, हम चुनाव कैसे जीतें। जो स्थापित नेता हैं, बड़े नेता हैं, जिनका तथित, अ, कथित तौर पर कहा जा सकता है बड़े नेता हैं, कहा जाता है कि उनके पास धन है, बल है, वो समाज के लिए लड़ना नहीं चाह रहे हैं। ऐसे में लोगों को क्या करना चाहिए, युवाओं को क्या करना चाहिए?
अखिलेश जी, आप ठीक लाइन पे बात कर रहे हैं, पर यह कहना गलत है कि चुनाव महंगा हो गया है। चुनाव महंगा नहीं हुआ है, चुनाव को जानबूझ करके महंगा किया गया है। देखिए, इस देश में बड़ा झगड़ा जो है और जो बड़ी समस्या है, इस देश की समाज व्यवस्था को बनाए रखना और इसको बदलने को लेकर के झगड़ा है। परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 1930 की प्रथम गोलमेज सम्मेलन में ही लोकतंत्र की जो वकालत किया और लोकतंत्र को उनके निगाह में, उनके मकसद में बड़े पैमाने पर जो बड़ा गोल था, इस देश के सोशल आर्डर को डिबॉलिश करना और डिबॉलिश करके समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व और न्याय पर आधारित समाज व्यवस्था की स्थापना करने का था। तो इसके लिए उन्होंने लोकतंत्र को एक हथियार के रूप में, एक अवसर के रूप में इस्तेमाल करने के लिए लोकतंत्र को भारत में लाने का काम किया। तो परंतु जिनके वोट कम हैं इस देश में, अल्पसंख्यक हैं, तो उन लोगों ने ये खतरा महसूस किया कि हमारी आबादी तो कम है, हम लोकतंत्र के आधार पे भारत के हुक्मरान शासक नहीं बन पाएंगे। तो इसलिए लिहाजा उन्होंने भारत में चुनाव अगर वोटों के आधार पे होगा तो अनिवार्य रूप से वो लोग पराजित हो जाएंगे जिनकी आबादी कम है इस देश में, जनसंख्या कम है, वोट कम है, अनिवार्य रूप से वो लोग जीत जाएंगे जिनकी जनसंख्या ज़्यादा है।
इसलिए उन्होंने चुनाव को खर्चीला बनाया कि अगर चुनाव वोटों की बजाय नोटों से होने लगे तो फिर नोट उनके पास ज़्यादा हैं। उनके जो टाटा बिरला डालमिया अडानी अंबानी नए अवतार लेकर के आए हैं तो उनके पास ज़्यादा है और उनके नोटों के बल पर हमारी सरकार बनने लगेगी। और एग्जैक्टली भारत में वोट के बिकने के कारण तो भारत का चुनाव लोकतंत्र जन आधारित न होकर के धन आधारित हो गया। वोट बिकने के कारण मान्यवर कांशीराम जी ने उन्नीस सौ चौरासी के पश्चात एक बड़ा अभियान चलाया और इसमें उन्होंने विजय प्राप्त किया। वोट की बिकवाली बंद कराई। वोट की बिक्री बंद हुई तो भारत में चमत्कार हुआ, लोकतंत्र कामयाब हुआ और निर्धन लोग भी उत्तर भारत के अनेक सूबों में निर्धन से निर्धन लोग भी जीत करके विधानसभा और लोकसभा में जीत के पहुँचने लगे। तो लो उन्होंने फिर इकट्ठा वोट खरीदना चालू कर दिया और इकट्ठा वोटों के जो मालिक थे उनके मेधा में घुस गए और इनफिल्ट्रेशन, इसको हम कहते हैं इनफिल्ट्रेशन, पजेशन और सेबोटेशन। इस प्रक्रिया के तहत उनके जो नायकत्व तो जिनको मान्यवर कांशीराम जी ने छोड़ के गए तो उनके मेधा में कब्जा जमा लिया और मेधा में कब्जा जमा करके तो फुटकर वोटों की बिक्री बंद हो गई थी, रिटेल सेल बंद हो गई, तो इकट्ठा वोटों की बिक्री चालू हो गई। और इकट्ठा वोटों की बिक्री चालू होने के कारण परिणाम फिर आपके सामने हैं। इस देश में दलित, पिछड़ा और गरीबों की, कमज़ोरों की, सताए गए लोगों की वकालत करने वाली पार्टियाँ हाशिया पे चली गईं और धीरे धीरे चाहे वो बहुजन समाज पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो, राष्ट्रीय जनता दल हो, राष्ट्रीय लोक दल हो और यहाँ तक कि शरद पवार की नेतृत्व वाली पार्टियाँ हैं, वो धीरे धीरे करके हाशिए पे चली गईं। और महँगाई और भ्रष्टाचार की जननी ये खर्चीली चुनाव प्रणाली है, जो धन आधारित चुनाव हो गया। जितना ज़्यादा रुपया चुनाव में खर्चा होगा उतना ही चुनाव जीतने के बाद सत्ताधारी पार्टी महँगाई को बढ़ावा देगी। जितना ज़्यादा रुपया खर्चा होगा चुनाव में, चुनाव जीतने के बाद सत्ताधारी पार्टी उतना ही भ्रष्टाचार को बढ़ावा देगी और जो सरकारी मशीनरी है उस सरकारी मशीनरी के द्वारा भ्रष्टाचार कराया जाएगा। सरकार का जो राजकोष है, राजकोष पे डाका डाला जाएगा और भ्रष्टाचार के माध्यम से राजकोष से जो रुपया निकलता है वो ब्लैक मनी के रूप में इकट्ठा होता है। इसलिए अगर हमें महँगाई और भ्रष्टाचार का खात्मा करना है तो हमें खर्चीला चुनाव रोकना होगा। महँगाई महँगा चुनाव रोकना होगा और इसके लिए भारत की जो पूरी चुनाव प्रणाली है वो जो धन आधारित हो गई है, धन के आधार पर नोटों से चुनाव हो रहे हैं, इसका बहिष्कार, बायकाट करना होगा और इसको अंतिम रूप से पब्लिक के बीच में ही ये जाना होगा मुद्दा। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी धन आधारित लोकतंत्र को सपोर्ट कर रही है, भारत की न्यायपालिका भी शोषक वर्ग के नियंत्रण में है, तो इसलिए वो लोग भारत का हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट धन आधारित चुनाव प्रणाली को कंडेम नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट से भी बड़ी कोर्ट है एक पीपुल्स कोर्ट, और हमें पीपुल्स कोर्ट जनता की अदालत में जनमत को तैयार करना होगा इसके लिए। और मैं इन्हीं काम में लगा हूँ। हम लोग सामाजिक परिवर्तन मिशन के माध्यम से यही कंपेन कर रहे हैं कि खर्चीला चुनाव बंद करो और सस्ता चुनाव चालू करो। क्योंकि मैं खुद उस प्रक्रिया की उपज हूँ, मैं मजदूर का बेटा, बंधुआ मजदूर का बेटा, और हम लोग जैसे सैकड़ों लोग मजदूरों के बेटे तिरानवे से लेकर के और 2002 तक लगातार जीतते रहे और पूरे देश में जीतने का काम किया गया। तो निचोड़ यह है।
दद्दू प्रसाद जी, लेकिन युवाओं से आप क्या कहना चाहेंगे जो हताश है, निराश है, उनको लगता है कि पार्टी से हमें टिकट मिलेगा तभी हम जीतेंगे, हमें जब पैसा मिल होगा हमारे पास तभी हम जीतेंगे, हमारी जब समाज में उच्च वर्ग के लोगों के साथ उठक बैठक और एक जान पहचान और उनका एक हाथ होगा जिसे कहा जा सकता है कि उनका प्रश्रय होगा तभी हम जीतेंगे, उन युवा उन युवाओं से क्या कहना चाहते हैं जो निराश हैं काफ़ी?
नहीं, उन युवाओं से कहना चाहते हैं कि गैर राजनीतिक जड़ों को मजबूत करना होगा। वोट की बिक्री, इकट्ठा वोटों की बिक्री जो पुनः चालू हो गई है, तो युवाओं को आगे आकर के जनमत तैयार करना होगा, इकट्ठा वोटों की बिक्री बंद करानी होगी। और जो समाज दलितों पिछड़ों के बीच में मजबूत भाईचारा, जिसके जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी फार्मूले के आधार पर मानवर कांशीराम जी ने एक अटूट जोड़ स्थापित किया था, भाईचारा बना था दलितों, पिछड़ों, आदिवासी और मुसलमानों के बीच में, तो वो भाईचारा पुनः कायम करना होगा। और जो सतीश मिश्रा के द्वारा काट डाला गया, तोड़ दिया गया, उन्होंने नया नारा दिया कि जिसके जितनी तैयारी उसकी ज़्यादा हिस्सेदारी, और फिर आगे बढ़ के और नारा दिया जिसके जितनी थैली भारी उसकी और ज़्यादा हिस्सेदारी। तो इसके कारण दलितों के पिछड़ों के बीच में एक भरोसा टूट गया है। अगर नौजवानों को पुनः आना है तो देखिए जो सत्तर के दशक में लीडरशिप स्थापित हुई थी वो समाप्त हो चुकी है, हाशिए पे चले गए हैं। कुछ लोगों की मृत्यु हो गई, कुछ लोग जेल में चले गए और कुछ लोग कब्र में पैर लटका के बैठे हुए हैं, तो और कुछ लोग भ्रष्टाचार में फंसे हुए हैं, कोई खनिज घोटाले में, कोई चीनी मिल घोटाले में, कोई ताज कॉरिडोर, आय से अधिक संपत्ति मामले में फंसे हुए हैं। तो शोषक के शिकंजे में और भ्रष्टाचार में फंसे हुए नायकत्व तो नहीं कर सकते, आवाज़ नहीं उठा सकते हैं। उनके मुंह से जैसे आवाज़ उठती है उनका गला दबा दिया जाता है और वो चुपचाप पीछे खड़े हो जाते हैं। इसलिए आवश्यकता है, मैं आह्वान करना चाहूँगा नौजवानों को कि अपने पैरों पर खड़े होकर के हमें भारत में निर्धनतम लोगों को आगे आना होगा और जागृति, चेतना और विशाल पचासी परसेंट बहुजन समाज पड़ा हुआ है और उनको संगठित करना, हाँ, इस पे श्रम की आवश्यकता है, लोगों के बीच जाना होगा और धैर्य की आवश्यकता होगी और इस पे हमें कठोर श्रम करना होगा और एक लंबी कार्य योजना पर। वो कार्य योजना मान्यवर कांशीराम जी हमें दे के गए हैं, पूरा मार्गदर्शन करके गए हैं। उस पे एक बृहद काडर निर्मित करना होगा और सामाजिक परिवर्तन का जो बड़ा एजेंडा है, देखिए बड़े झगड़े हैं जो जो भारत में जो बलात्कार की घटना है, जुल्म की घटना है, भारत की समाज व्यवस्था की देन है। भारत की समाज व्यवस्था कहती है, अरे मनुस्मृति में इतने घृणित और इतने अपमानजनक शब्दों से लिखा गया है कि शूद्रा औरत के साथ संभोग करना स्वर्ग का सुख प्राप्त होता है। ये सब पूरा बलात्कार को उकसावा देती हैं और आज तक किसी भी जिम्मेदार व्यक्ति ने, शंकराचार्यों ने मनुस्मृति का खंडन नहीं किया, भर्त्सना नहीं की कि हम इनका खंडन करते हैं, उनका महिमा मंडन करने की कोशिश में लगे हुए। रामचरित मानस में सीधे सीधे अपमान को, बेइज्जती को, भेदभाव को, जात पात को, नारी के अपमान को बढ़ावा दिया गया है। आज तक कोई व्यक्ति इनका इसको खंडन नहीं करे। इसका मतलब कि उन्हें अगर मौका मिलेगा तो पुनः ये उन्हें नियम सिद्धांतों को लागू कर देंगे। इसलिए हमें भारत की समाज व्यवस्था को बदलाव करने के लिए अगर जनमत तैयार करना है तो जन आधारित लोकतंत्र के आधार पर, वोटों के आधार पर जो चुनाव जीत के जाएंगे वो इस व्यवस्था को, इस देश के ऊर्ध्वाधर खड़ी हुई भेदभाव जात पात पर खड़ी हुई समाज व्यवस्था को बदल देंगे और भारत में समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व और न्याय पर आधारित समाज व्यवस्था की स्थापना करने का एक पुनीत काम करने में ऐसा ही नेतृत्व काम आएगा।
दद्दू प्रसाद जी, उत्तर प्रदेश के युवा जानना चाहते हैं और एक सवाल आपके लिए है कि विकासवादी राजनीति और जातिवादी राजनीति में क्या अंतर है?
देखिए, जातिवादी राजनीति भारत में इस नाम की कोई राजनीति नहीं है। ये जातियों को जोड़ने वाली राजनीति है। तो जिनको जातियों के टूटे रहने से फायदा है वो लोग विकास विकास का नारा देते हैं और विकास का सत्तर साल का, बहत्तर साल का इतिहास आपके सामने है।
जातिवादी राजनीति नहीं है ये, जातियों को जोड़ने वाली, जातियों को गोलबंद करने वाली राजनीति है। और इसके आधार पर हम प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा पहुंचाना चाहते हैं, प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक वर्ग को। भारत का जब समाज जातियों में विभाजित है, समुदायों में विभाजित है, तो फिर प्रत्येक वर्ग की हिस्सेदारी नौकरशाही में और शासन में चाहिए चाहिए। उच्च शासन के, प्रशासन के उच्च पदों में भी, जो प्रमोशन के पद हैं, उसमें भी उनकी हिस्सेदारी चाहिए। और भारत में विकास का जो मॉडल है वो भी गरीब के दरवाजे तक, झोपड़ी तक जाए। गरीब की झोपड़ी तक विकास का जो रोशनी है, टिमटिमाती हुई विकास की लालटेन है, वो तो मानवर कांशीराम जी ही लेकर जा पाए। जब उन्होंने अंबेडकर ग्राम विकास योजना को मायावती के लिए मैंडेटरी किया कि आपको लागू ही करना होगा, तब मायावती ने उन्नीस सौ पंचानवे की सरकार में, उन्नीस सौ संतानवे की सरकार में अंबेडकर ग्राम विकास योजना को लागू करने का काम किया। चूंकि मायावती को उस समय तक डर था कि मानवर कांशीराम जी कहीं लीडर ना चेंज कर दें, दूसरे आदमी को ना मौका दे दें, इसलिए वो काम हुआ। पर 2002-3 के उसमें उस एजेंडे पर, सामाजिक परिवर्तन के एजेंडे पर बड़ा काम नहीं किया जा सका और इसलिए मायावती भी हाशिए पर चली गई। अगर मायावती को पुनः हाशिए से बाहर आना है और मुख्य धारा में आना है तो सामाजिक परिवर्तन के एजेंडे को उसको लाना होगा। तो परंतु मायावती ने इतना बिगाड़ डाला है, चरित्रहीन लोगों को हर मोर्चे पर डटा दिया है और समाज के जो छुटभैये दलाल हैं वो उसके सेक्टर अध्यक्ष की पहुँच पर गए हैं। बूथ के अध्यक्ष पे भी गांव का जो बमनहा ठकुरहा दलित है वही बैठा हुआ बूथ अध्यक्ष पे, तो अंजाम गुलिस्ता क्या होगा जब हर साख पे उल्लू बैठा है। तो ये तो बहुत बहुत चिंताजनक है। मैं तो ऐसा महसूस करता हूँ कि सारे परिवर्तनकारी लोग भी अगर बहुजन समाज पार्टी में वापस आ जाएं, जैसा कि आप अभी चर्चा कर रहे थे, तो भी उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा बहुजन समाज पार्टी को अपनी मूल विचारधारा पे वापस लौटाना।
देखिए जी।
इसलिए पुनर्जीवन और पुनरुद्धार और पुनः नवीनीकरण की संभावनाएं नहीं, हमें नई लीडरशिप को सामाजिक परिवर्तन के लिए डेवोटेड, डेडिकेटेड और सेक्रीफाइस्ड लीडरशिप को हमें स्थापित करना होगा, लाना होगा, सपोर्ट करना होगा।
लंपट, उद्देश्य विहीन, विचार शून्य लंपट लोग भी दलितों पिछड़ों के सामाजिक परिवर्तन आंदोलन की अगुवाई नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए मैं ये भी रेखांकित, क्योंकि मैं ये प्रयोग भी देख चुका हूँ, उन लोगों के साथ भी हम लोगों ने काफ़ी काम किया, नज़दीक से देखा, तो चरित्र एक बहुत मजबूत आधारशिला है। दलितों पिछड़ों के लीडरशिप को आगे आना है तो करेक्टर को बेस बनाना होगा। चरित्र से चुके हुए लोग और केसों में, अपराध में फंसे हुए लोग, वो हमारी रहनुमाई अगुवाई नहीं कर सकते हैं। तो बहुत ही ये संक्रमण का दौर है निश्चित रूप से, पर समाज में आज मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रोफेसरों की संख्या बढ़ गई है, समाज में डॉक्टरों की संख्या दलितों पिछड़ों आदिवासियों में बढ़ी है, समाज में प्लानर, थिंकर, फिलासफर की संख्या बढ़ गई है और निश्चित रूप से वो सब बेकार नहीं जाएगी और एक बेहतरीन व्यवस्था हम लोग लेकर के एक विकल्प, नया विकल्प होगा। पर हाँ, जब तक पुराना खंडहर खड़ा है तो नए के बना आदमी के मन की आकांक्षा है, मानव मन की आकांक्षा है कि पुराने को ही यार लीप पोत के ठीक कर लिया जाए, यही का ठीक कर लिया जाए, और पुराना संभालने की कोई संभावनाएं नज़र नहीं आती हैं। तो ए, पुराने को गिराना ही नवनिर्माण की शुरुआत है।
दद्दू प्रसाद जी, मायावती ने कहा है कि मायावती ने कहा है क्या एक खबर इस तरीके की आ रही है, अखबारों में छपी भी है, लेकिन उसका कोई पुख्ता प्रमाण नहीं है कि मायावती की है या किसी और के द्वारा जारी कराई गई है कि जो लोग बसपा से बाहर आ गए हैं और किसी अन्य दल में शामिल नहीं हुए हैं वो पार्टी में आना चाहें तो आएँ और संगठन में उनको जिम्मेदारी दी जाएगी। आप इस खबर को किस रूप में देख रहे हैं?
एजेंडा क्या है? एजेंडा सामाजिक व्यवस्था को स्टेटस को रखने का है या रिवोल्यूशन का है? तो निश्चित रूप से जो सतीश मिश्रा का एजेंडा है वो स्टेटस को रखने का है, और स्टेटस को रहते हैं तो वो कोई परिवर्तनकारी लोग, पुराने लोग, कांसीराम के चेले, वो आ भी जाएंगे पार्टी में, बेचारों को काम नहीं करने दिया जाएगा। सामाजिक परिवर्तन के एजेंडे पर जब वो काम नहीं कर पाएंगे तो वो रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, क्योंकि वो जो माहिर हैं, उनके पास जो कौशल्य है, स्किल है जो उनके पास, उनके पास जो टैलेंट है, वो सोशल ट्रांसफॉर्मेशन का है, है शोषण के खिलाफ एक आवाज़ बनने का है, शोषण की व्यवस्था के जुल्म के खिलाफ, अन्याय के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ आवाज़ उठाने का है। सतीश मिश्रा ने टेटुआ दबा लिया है और टेटुआ दबा के चघड़ चघड़ के बैठे, तो वो ये मान्यवर कांसीराम साहब के पुराने चेले अगर बसपा में पुनः वापस भी आ जाते हैं तो मुझे उम्मीद नहीं है कि उन्हें सामाजिक परिवर्तन के एजेंडे पर काम करने की आज़ादी दी जाएगी।
वो वहीं पर घुट करके, हाँ इतना नुकसान हो, होगा कि अभी समाज के बीच में नौजवानों को वो प्रशिक्षण दे रहे हैं, ट्रेनिंग दे रहे हैं और उनके अंदर क्रांति की ज्वाला पैदा कर रहे हैं, ये काम जरूर बंद हो जाएगा। क्योंकि वो बाहर की आज़ादी छोड़ के अब अंदर की घुटन पे पहुंच जाएंगे और जब अंदर की घुटन पे पहुंचेंगे तो वो जो प्रशिक्षण का काम उनका चल रहा है वो प्रशिक्षण का काम भी बंद हो जाएगा। तो ऐसा मुझे लगता है। तो ये भी सतीश मिश्रा की एक कॉन्स्पिरेसी है। जो बाहर जीवंत हैं वो बसपा के अंदर बुला के, तो जैसे देवी जी का टेटुआ दबाए हैं ऐसे उन सब का टेटुआ दबा दिया जाएगा। ये एक प्लानिंग का हिस्सा है।
और आखिरी में आप युवाओं के लिए एक रास्ता ज़रूर बताइए कि वह
नहीं, मैं निश्चित रूप से कहना चाहता हूं कि भारत में सच्चा लोकतंत्र स्थापित होना चाहिए। सच्चे लोकतंत्र से मतलब यह है कि जब मान्यवर कांशीराम जी ने वोट की बिकवाली बंद करा दिया, कहा कि जो वोट बेचे समझो बहन बेटी की इज्जत बेचे, वोट बेचना वाले का सामाजिक बहिष्कार किया जाए, हुक्का पानी बंद कर दिया जाए, तो वोट बेचना बंद हो गया। तो दुश्मन ने, शोषक वर्ग ने सोचा कि अगर तुम वोट नहीं बेचोगे तो हम तुम्हारा वोट लूट लेंगे, बूथ कैप्चरिंग करेंगे। और उन्होंने बूथ कैप्चरिंग किया, पर बूथ कैप्चरिंग करना नेताजी के लिए खतरे का काम है। बूथ कैप्चरिंग करने में, वोट लूटने में जान जा भी सकती है और जान लेने भी पड़ सकती है किसी की। तो इसके लिए भारत का अल्पसंख्यक शासक वर्ग, जिसकी इस देश में आबादी मात्र साढ़े तीन और चार परसेंट है, उसने एक नई खतरनाक रणनीति पर काम करना शुरू किया। क्रिमिनल लोगों को राजनीति पर लेके आए कि यार फलाने विकास दुबे जी, तुम हमें चुनाव जितवाओ और हम तुम्हें आगे बढ़ाएंगे, तुम्हें सुरक्षा देंगे। तो criminalisation of politics Congress party, Bharatiya Janata party की इसकी जननी है, ये उद्गम है। और जब ऐसे लोग लगातार इनको चुनाव जिताने के में लग गए तो फिर उन्होंने कहा कि नेताजी हम तुम्हें चुनाव जितवा सकते हैं तो फिर हम काहे नहीं जीत सकते हैं, हमें टिकट दिया और वो विधानसभा लोकसभा रूपी जो स्वर्ग है वहाँ की जरा यात्रा कराओ हमें। तो बहुत सारे क्रिमिनल्स को राजनीतिक दल टिकट अलाट करने लगे और क्रिमिनलाइजेशन ऑफ politics, राजनीति का अपराधीकरण की शुरुआत उन्होंने किया, जो आबादी कम है, जिनकी संख्या कम है और बाजाबरिया हुक्मरान बने रखना चाहते हैं, रहना चाहते हैं। इसलिए अगर हमें लोकतंत्र जन आधारित, भाई जिसकी पॉपुलेशन ज़्यादा हो और जो लोकप्रिय हो, चरित्र आधारित हो, नैतिकता पसंद हो, मूल्यों पर आधारित राजनीति हो, उसको आने दीजिए आगे। निश्चित रूप से वो लोग आ सकते हैं, आए, परंतु बाजावरिया उन प्लानिंग करके, हिस्सा करके भारत के लोकतंत्र को, चुनाव व्यवस्था को धन आधारित कर दिया गया, खर्चीला बना दिया गया, महंगा बना दिया। और इसमें भारत के नेता, शासक और न्यायपालिका शामिल है। न्यायपालिका का भी इसमें बड़ा महत्वपूर्ण रोल है। इसलिए ए, मैं कहना चाहूँगा, नौजवानों को आह्वान करना चाहूँगा कि जन आधारित मास बेस्ड डेमोक्रेसी ही भारत में महंगाई और भ्रष्टाचार को ख़त्म कर सकती है, अन्यथा कोई तरीका नहीं है। जितने चुनाव होंगे उतने ज़्यादा महंगाई बढ़ेगी, उतने भ्रष्टाचार बढ़ेगा। तो ये धन धन आधारित राजनीति को धक्का मारना होगा, मनी बेस्ड डेमोक्रेसी को, मनी माफिया और मीडिया बेस्ड डेमोक्रेसी हमें समाप्त करनी होगी और मास बेस्ड डेमोक्रेसी को हमें नौजवानों को आगे आकर के और इस मुद्दे पर जनमत को तैयार करना होगा, जनमत को रजामंद करना होगा। बड़ा काम तो यही है कि जनमत को रजामंद किया जाए। नौजवान इससे घबराता है, नौजवान सोचता है कि मुझे बड़ा श्रम करना पड़ेगा, गांव-गांव जाना पड़ेगा और पता नहीं हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मिलेगा कि नहीं, वो उस उधेड़ बुन, वो शॉर्टकट लगाने को तैयार हो जाता है। तो दुश्मन की गोद में बैठ जाता है। दुश्मन की गोद में बैठेंगे तो हम महंगाई और भ्रष्टाचार के शिकार होते रहेंगे। हमें महंगाई भ्रष्टाचार को अगर ख़त्म कर, जैसे प्रियंका गांधी अभी महंगाई का मुद्दा उठाने की कोशिश किया, अरे क्या गुड़ खाओ गुलगुलन से परहेज करो, हैं गुड़ खा रहे हैं और गुलगुलन से परहेज कर रहे हैं। कांग्रेस पार्टी जब सत्ता में आती है तो वो और ज़्यादा महंगाई बढ़ाती है, भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आती है और ज़्यादा महंगाई बढ़ाती है। जो कम खर्चे में चुनाव जीत के आएगा उसको महंगाई और भ्रष्टाचार बढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, भ्रष्टाचार के खिलाफ कठोर रुख अपनाएगा वो। धन्यवाद।
धन्यवाद दद्दू प्रसाद जी। तो आप देखिए, महंगाई एक बड़ा मुद्दा है जिसका असर चुनाव पर पड़ता है और युवा महंगाई से ही परेशान है, क्योंकि युवाओं के पास विचार है, युवाओं के पास शिक्षा है, युवाओं के पास समय है, युवाओं के पास ताकत है, लेकिन उनके पास पैसा नहीं है। चुनाव में आज पैसा बहुत अहम हो गया है। तमाम युवाओं की राय थी कि किसी वैचारिक नेता की, वैचारिक व्यक्ति का इंटरव्यू हम लेकर के आपके सामने आएँ और इन सब सवालों का जवाब लें कि आखिर युवा कैसे राजनीति में आए और वह किस तरीके से लोकतंत्र का हिस्सा बने। इन सब मुद्दों पर हम बात करना चाह रहे थे। दद्दू प्रसाद जी से हमारी बातचीत हुई है। निश्चित रूप से हम उम्मीद करेंगे कि आपको यह इंटरव्यू पसंद आएगा और महंगाई पर, चुनाव पर और युवाओं की राजनीति पर आप गंभीरता से विचार करिएगा, ऐसा नहीं है कि आप बिना पैसे से, बिना ताकत के चुनाव नहीं जीत सकते हैं। अगर आपके पास जन बल है तो धन बल को नकारा भी जा सकता है।
मैं इसका उदाहरण हूँ।
और दद्दू प्रसाद जी इसके उदाहरण भी हैं और आप भी
मेरे पहला चुनाव, दूसरा चुनाव में मेरे बाप के पास जमानत का पैसा जमा करने के भी पैसे नहीं थे, तो हमने जन सहयोग से अपनी जमानत का पैसा जमा किया और जन सहयोग से चुनाव लड़े। जो लोग हमें रुपया नहीं दे सके वो हमें चावल दिए, वो हमें गेहूं दिए, हमें दाल दिए, सब्जी दिए और हम लोग जन सहयोग से चुनाव लड़। और अके, अकेले ऐसा नहीं कि अपवाद स्वरूप धोखे धंधे हो गया, ऐसा हमने बुंदेलखंड से करीब पंद्रह विधायक ऐसे हम जिता के ले आए जो कि जिनके पास डिपॉजिट के पैसे नहीं थे, या थे तो दस बीस हज़ार रुपया थे मात्र। तो आगे भी हम कामयाब हो सकते हैं।
तो आप देखिए कि ऐसा नहीं है, आगे भी युवा कामयाब भी हो सकता है और ये रास्ता है जन लोगों को इकट्ठा करने का, लोगों के बीच जाना होगा और वहाँ पर हमें जनमत इकट्ठा करना पड़ेगा। अगर आपके पास आदमी है, आपके पास लोग हैं, तो आप धन बल को नकार भी सकते हैं। कैमरामैन नदीम के साथ Fark India के लिए akhilesh_krishna_mohan।